भाजपा हमेशा से साजिश और उन्माद की राजनीति की है। सरकार न किसी को फंसाती है न बचाती है और कानून अपना काम करता है। अगर कोई अपराधी है तो उसके खिलाफ कार्रवाई होती है। विजय सिन्हा जी को शर्म नहीं आता। और पुलिस की बात कर लें, चाहे शिक्षा विभाग की बात कर लें, तो निश्चित रूप से प्रणाली है, व्यवस्था है, उस व्यवस्था के तहत संचालन हो रहा है, एग्जाम हो रहा है।
राजद के मोरवा विधायक ranvijay sahu हमारे साथ जुड़ेंगे, बात करेंगे। रणविजय जी, बिहार में लगातार आपराधिक घटना हो रही है, इसी बीच नालंदा से खबर निकल के आ रही है सामने, जहां बीजेपी नेता को गोली मारकर हत्या कर दी गई है। ऐसे में बीजेपी सवाल खड़ा कर रही है, कह रही है कि जंगल राज आ गया बिहार।
देखिए, भाजपा हमेशा से साजिश और उन्माद की राजनीति की है। कभी जाति के नाम पर, कभी धर्म के नाम पर, कभी मंदिर के नाम पर, कभी मंदिर मस्जिद के नाम पर। तो भाजपा जो है उन्माद में भरोसा है, लोकतंत्र में भरोसा नहीं है, संविधान में भी भरोसा नहीं है। तो इसलिए लगातार यह सरकार महागठबंधन की सरकार है, माननीय नीतीश कुमार जी की सरकार। यह सरकार न किसी को फंसाती है न बचाती है और कानून अपना काम करता है। अगर कोई अपराधी है तो उसके खिलाफ कार्रवाई होती है, सलाखों के पीछे जाती है और सरकार कभी भी बचाने का काम नहीं करती।
लगातार सिपाही बहाली को लेकर सवाल खड़ा किया जा रहा है। जिस तरीके से कल परीक्षा हुई, ऐसे में paper leak की खबरें सामने निकल के आ रही है। नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा कह रहे हैं कि धांधली सेटिंग करवा रही है सरकार, paper leak करवा रही है।
देखिए, विजय सिन्हा जी को शर्म नहीं आता। उनको याद होगा मध्य प्रदेश में किस प्रकार का शिक्षा घोटाला हुआ था, कितने लोगों की मृत्यु हुई थी, साजिश की गई थी। तो आज बिहार में जो प्रक्रिया है, चाहे हम बात कर लें बिहार पुलिस की बात कर लें, चाहे शिक्षा विभाग की बात कर लें, तो निश्चित रूप से प्रणाली है, व्यवस्था है, उस व्यवस्था के तहत संचालन हो रहा है, एग्जाम हो रहा है, सरकार की पूरी नज़र है, प्रशासन की पूरी नज़र है और पूरी व्यवस्था की तरह हो रहा है।
देखिए, पूरी व्यवस्था की तरह हो रहा है। ऐसे में बिहार में बहाली कहीं ना कहीं हो रही है। जिस तरीके से बिहार में paper leak का मामला है, इसको लेकर रणविजय साहू बीजेपी पर जमकर निशाना साधते। वहीं रणविजय साहू का यह साफ कहना है कि बिहार में कहीं ना कहीं बहाली हो रही है, ऐसे में कहीं जंगल राज नहीं है। बीजेपी लगातार आरोप लगाते रहती है, ऐसे ही बयान देते रहती है। तो वहीं क्या कुछ कह रहे थे मोरवा विधायक रणविजय साहू, आपने सुना है। फिलहाल देखने वाली बात यह होगी क्या कुछ होता है, कैसे अपराध पर लगाम लगाया जाता है। लेकिन लगातार आपराधिक घटना बिहार में हो रही है। जिस तरीके से नीतीश कुमार के गृह जिला नालंदा में बीजेपी नेता को मार दिया गया, इसको लेकर सवाल खड़ा किया जा रहा है। तो वहीं लगातार बीजेपी सवाल खड़ा कर रही है, नीतीश सरकार के लॉ एंड ऑर्डर को लेकर सवाल खड़ा कर रही है। ऐसे में लगातार जो है कहीं ना कहीं सवाल खड़ा हो रहा है। देखने वाली बात यह होगी सरकार क्या कुछ करती है, कैसे लगाम लगाती है आपराधिक घटनाओं पर। और भी तमाम खबरों के लिए NBC 24 के साथ बने रहें। पटना से सहयोगी अमित के साथ अभिषेक की रिपोर्ट।